एक बार एक राजा शाम को अपने राज्ज में घूमने निकला पूरे राज्ज में सब कुछ देखता जा रहा था तभी उसने देखा कि सड़क किनारे माटी में एक फकीर बेठा है और मिटी को हाथ में लेकर के एक बालक की भाती बच्चे की तरह उस माटी से खेल रहा है राजा ने देखा और राजा के मन में आया कि शायद ये फकीर के पास रहने के लिए घर, खाने के लिए भोजन, पहनने के लिए कपड़ों की कमी है तो क्यों ना एक राजा होने के नाते मैं इसकी थोड़ी मदद करूँ पर वो ये नहीं जानता था कि फकीरों की संतों की मस्ती अलग होती है राजा गया संत से निवेदन किया कि महराज आप मेरे राज में चलो और मेरे महल में रहो मैं आपके लिए पूरी विवस्ता कर दूगा फकीर मुस्कुराए और राजा से कहा कि ठीक है अगर तुम मुझे अपने साथ ले जाना चाहते हो तो मेरी चार शर्तों को तुमको मानना पड़ेगा अगर वो शर्त तुमें मनजूर है तो मैं साथ चलूँगा राजा ने कहा कहिए आपकी कौन सी शर्त है फकीर ने कहा मेरी पहली शर्त मैं खूब सोऊंगा लेकिन तुम नहीं सोगे राजा बड़ा शर्त चकित हुआ फिर कहा कि चलो कोई नहीं आप शर्तें आगे बताईए फकीर ने कहा मेरी दूसरी शर्थ है कि मैं खूब खाऊंगा पर तुम नहीं खाऊगे और मेरी तीसरी शर्थ है मैं अच्छे-च्छे वस्तर पहनूंगा पर तुम नहीं पहनोगे और मेरी चोथी सबसे महतुपून शर्थ है कि 24 घंटे तुम मेरे पास रहोगे और मुझे छोड़ करके कहीं नहीं जाओगे अब राजा ये सुनकर के हसने भी लगा और गुस्सा भी आया ये कैसी शर्ते हैं अरे मैं 24 गंटे आपके साथ रहूँगा आपका ध्यान रखूँगा तो फिर राज्य को कौन समहा लेगा और वैसे भी आप खाओ आप पहने और मैं कुछ भी ना करू ऐसे कैसे हो सकता है तो फकीर ने मुस्कुराते हुए कहा ये चारो शर्त तुम नहीं कर सकते मैं तुमारे साथ नहीं चल सकता क्यों क्योंकि तुम एक राज्य के बादशा हो और तुम मुझे ये देने के लिए तयार नहीं हो पर तुम जानते हो मेरा बादशाह यानि मेरा भगवान ये सब शर्तें मनजूर करता है वो खुद नहीं खाता पर मुझे खिलाता है वो खुद कभी नहीं सोता पर मुझे सुलाता है और सबसे बड़ी बात 24 घंटे हर क्षण हर स्वास में वो मेरे साथ रहता है वो भगवान मुझसे कभी दूर नहीं जाता तो जब मेरे पास इतना बड़ा बादशाह है तो मैं तेरे साथ चल करके क्या करूँ राजा शर्मिंदा हो गया सच मुझ यकीन मानिए इस दुनिया में अगर सबसे बड़ा कोई बादशाह और आपका सबसे बड़ा कोई हितेशी है तो वो एक मात्र आपके भगवान है हर रोज सुबह उठकर के उन्हें धन्यवाद दीजे कि वो आपको खिलाते हैं सुलाते हैं आपके साथ हर्षन रहते हैं और एहसास करते रहें कि भगवान हमेशा आपके साथ मौजूद है जैशीरादे